Hello friends, welcome back. और आज हम MP GEOGRAPHY से मध्य प्रदेश की भौगोलिक संरचना के बारे में जानेंगे। ये पार्ट थ्री है इस टॉपिक से। और आज की वीडियो में हम मालवा का पठार और बघेलखंड के पठार के बारे में जानेंगे। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में ही बताया रहा कि मध्य प्रदेश को सात भागों में बांटा गया है। मध्य भारत का पठार, बुंदेलखंड का पठार, रीवा पन्ना पठार, बघेलखंड का पठार, मालवा का पठार, नर्मदा का पठार और सतपुड़ा का पठार। तो जानते हैं बघेलखंड पठार के बारे में। इसके क्षेत्रफल की बात करूं तो इक्कीस हज़ार सात सौ सतहत्तर वर्ग वर्ग किलोमीटर है, जो कि प्रदेश के कुल क्षेत्र का सात प्रतिशत भाग है। जिलों की बात करें तो शहडोल, अनूपपुर, सीधी, सिंगरौली का निचला हिस्सा आता है और तथा उमरिया आदि ज़िले भी आते हैं थोड़े थोड़े। और नदी की बात करें तो इसके अंतर्गत जो नदी आती हैं वो है सोन, नर्मदा, जोहिला। सोन, नर्मदा, जोहिला। पर्यटन की बात करें तो सफ़ेद शेरों के लिए प्रसिद्ध बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान यहीं पर है। कर्क रेखा की बात करें तो इस पठार के बीचों बीच से होकर गुजरती है और मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी बेड़न सिंगरौली बघेलखंड पठार के अंतर्गत आती है। मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी बेड़न सिंगरौली यहीं पर है। और अब बात करते हैं इस पठार का निर्माण कैसे हुआ रहा, तो मैं बता दूं आपको आर्कियन काल से लेकर जुरासिक काल तक के सेल इस पठार में पाए गए हैं। और यहाँ पर जो कोयला सबसे ज़्यादा पाया जाता है, कोयला सबसे ज़्यादा बघेलखंड में पाया जाता है। और यहाँ पर गोंडवाना क्रम की चट्टानें अधिक पाई जाती हैं। और मिट्टी की बात करें तो मुख्यतः यहाँ पर लाल पीली मिट्टी पाई जाती है। इस पठारी क्षेत्र में सिंगरौली दूसरा सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र है। जो कोयला क्षेत्र है वो सिंगरौली है और प्रदेश का सबसे दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र है। यहाँ पर मोटे अनाज की खेती होती है। और उद्योग की बात करें तो कागज़ मिल, अमलाई, ओरिएंटल मिल यहीं पर स्थित है। चलिए बात करते हैं मालवा के पठार के बारे में। तो इसके क्षेत्रफल की बात करूं तो डबल एट ट्रिपल टू मतलब अट्ठासी हज़ार दो सौ बाईस वर्ग किलोमीटर है, जो कि प्रदेश का अट्ठाईस दशमलव छः दो प्रतिशत भाग कवर करती है। जिलों की बात करें तो इसके अंतर्गत देवास, उज्जैन, विदिशा, रायसेन, भोपाल समेत प्रदेश के कुल अठारह जिले पूर्ण व आंशिक रूप से इसका विस्तार पाया जाता है। और सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो सिगार चोटी जो है सबसे ऊंची है, जो कि आठ सौ इक्यासी मीटर की है। और दूसरे नंबर पर आती है जानापाव पहाड़ी, जो कि आठ सौ चौवन मीटर की है। और तीसरी धरासी, जो कि आठ सौ दस मीटर की है। नदी की बात करें तो सिपरा बेतवा, चंबल, नर्मदा आदि नदी इसके अंतर्गत आती हैं। मिट्टियों की बात करें तो लावा निर्मित काली मिट्टी इस पठार पर बड़े पैमाने पर पाई जाती है। और उद्योग की बात करें तो सूती कपड़ों की मिलों के कारण इंदौर मध्य प्रदेश का मुंबई कहा जाता है, मतलब मिनी बॉम्बे इंदौर को बोला जाता है। उज्जैन का प्राचीन नाम अवंतिका है। ये एक जीके क्वेश्चन है। और कृषि की बात करें तो सोयाबीन, कपास, गेहूं, ज्वार, मूंगफली यहाँ पर उगाई जाती है। पर्यटन की बात करें तो महाकालेश्वर और मांडू जैसे पर्यटन स्थल यहीं पर हैं। फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें मेरे। Keep supporting, thank you.